Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके नेट की एग्जाम्स के लिए। पेपर वन से रिलेटेड ये क्वेश्चंस हैं और इसमें कई ऐसे क्वेश्चंस हैं जो प्रीवियस ईयर के हैं और जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहे। और अगर आप हमारी पहले की वीडियोस को देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और ऊपर आई बटन जो है उस पर क्लिक करके भी आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, तो मिलेंगे, ज़रूर देखें वाली वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला जो सवाल है वो ये है कि निम्नलिखित में से कौन सी अनुसंधान विधि को नियंत्रित अवलोकन कहा जाता है? ठीक है, नियंत्रित अवलोकन कहा जाता है, तो नियंत्रित अवलोकन कहा जाता है क्षेत्रीय प्रयोग को। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर है, क्षेत्रीय प्रयोग। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये है कि क्षेत्र कार्य पर आधारित अनुसंधान को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? मैं क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ देता हूं कि क्षेत्र कार्य पर आधारित अनुसंधान को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, अनुभव सिद्ध। ठीक है, अनुभव सिद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण सहायक सामग्री में कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है या कौन सा भिन्न है, यहाँ पे होना चाहिए था। क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट हो गया है, टाइप गलत हुआ है। शिक्षण सहायक सहायक सामग्री में कौन सा, ये दिन नहीं, यहाँ पर भिन्न आना चाहिए था, भिन्न है, भिन्न है। तो देखें ग्राहक, ये भी देख गलत गलत टाइप है, यहाँ ग्राफ होगा। ठीक है, तो देखें ग्राफ सही है, चार्ट सही है, मानचित्र सही है, जो भिन्न है इसमें वो है प्रोजेक्टर। क्यों? क्योंकि ये ऊपर जितने भी आपको दे रखे हैं इक्विपमेंट्स, जैसे कि ग्राफ, चार्ट, मानचित्र, ये सारे के सारे जो हैं ये सॉफ्टवेयर हैं। ठीक है, जबकि प्रोजेक्टर जो है वो एक हार्डवेयर है। ठीक है, हार्डवेयर है। और कई सारे हार्डवेयर में और भी कई सारी शिक्षण सहायक सामग्री आ जाती हैं, जैसे कि रेडियो, ठीक है, और टेलीविज़न, और रिकॉर्ड या टेप रिकॉर्डर जिसे हम कह सकते हैं, और प्लेयर। ठीक है, तो ये, और इसमें पेन वगैरह भी आ जाएगा। ठीक है, तो जितनी भी सहायक सामग्री होती हैं जिन्हें हम टच कर सकते हैं, ठीक है, तो ये हार्डवेयर के अंदर आती हैं। ठीक है, अच्छा ये डेफिनेशन सही नहीं होगी जिसे हम टच करते हैं, क्योंकि ग्राफ वगैरह होते हैं, ये भी हम इसे भी टच कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। शिक्षण सहायक सामग्रियों को दो वर्गों में बांटा गया है, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाकल शिक्षा की अवधारणा किसके द्वारा प्रतिपादित की गई है? ठीक है, समाकल शिक्षा की अवधारणा किसके द्वारा प्रतिपादित की गई है? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, श्री अरविंदो के द्वारा। द लाइफ डिवाइन जो है वो इनकी किताब है श्री अरविंदो की। ठीक है, समाकल शिक्षा की जो अवधारणा है वो इन्हीं के द्वारा दी गई है। महात्मा गांधी ने मूलभूत शिक्षा की बात की थी, ठीक है, जिसके लिए उन्होंने वार्धा प्लान लाया था या वार्धा योजना लाई थी। सन उन्नीस सौ सैंतीस में जो है इसको शुरू किया गया था, क्योंकि गांधी का मानना ये था कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो ज्ञान के साथ साथ कौशल भी सिखाए। ठीक है, तो ऐसा कहा था महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, क्या दो तरफा संप्रेषण प्रभावपूर्ण होता है? सन 2004 में ये सवाल पूछा गया है। ठीक है, सन 2004 में क्या दो तरफा संप्रेषण प्रभावपूर्ण होता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वो सदैव जो है वो प्रभावपूर्ण होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। देखिए, वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर करना, ठीक है, क्योंकि आपके लाइक पे ही निर्भर करती है हमारी आगे की वीडियोस, तो लाइक जरूर करें वीडियोस को। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो ये है कि यदि यह मान लिया जाए कि संप्रेषण का कोई आरंभ या अंत नहीं है तो इसे क्या कहा जाएगा? मैं क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ता हूं कि यदि यह मान लिया जाए कि संप्रेषण का कोई आरंभ या अंत नहीं है तो इसे क्या कहा जाएगा? तो इसका सही जो आंसर है वो है option number B, option number B प्रक्रिया। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है प्रक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवांछित अवांछित वाणिज्यिक ईमेल के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? आपने देखा होगा कभी कभार जो ईमेल होता है वो फ्रॉड वाले आ जाते हैं, ठीक है, लॉटरी वगैरह के ईमेल आ जाते हैं। तो ऐसे जो ईमेल होते हैं उन्हें किस प्रकार का ईमेल कहा जाता है? तो उन्हें कहा जाता है स्पैम। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है स्पैम। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि वैश्विक तापन के प्रभाव निम्न में से कौन से हैं? ठीक है, वैश्विक तापन मतलब कि जो हमारे पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है, यहाँ पर उसकी बात की जा रही है। और क्यों बढ़ रहा है? ये बढ़ रहा है ग्रीन हाउस के कारण। ठीक है, ग्रीन हाउस जो गैसेस हैं इनके कारण। ठीक है, तो वैश्विक तापन के प्रभाव में बता बताने हैं। तो देखें, वैश्विक तापन से क्योंकि ग्लेशियर पिघल रहा है, ठीक है, ग्लेशियर पिघल रहा है तो नदियों में बाढ़ आ रही है, ये सही है। प्रवाल भित्ति का नाश हो रहा है, समुद्र के अंदर जो प्रवाल होते हैं वो अब तहस नहस हो रहे हैं, प्रवासन में वृद्धि हो रही है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सारे के सारे वैश्विक तापन के प्रभाव हैं। ठीक है, एग्जाम में ये पूछे जाते हैं और ग्रीन हाउस गैसेज आपको याद रखनी है। ठीक है, ग्रीन हाउस गैसेज कई बार एग्जाम में पूछी गई हैं। तो कौन कौन सी गैसें हैं? तो पहला याद रखें मीथेन। ठीक है, दूसरी जो ग्रीन हाउस गैस है वो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन।
ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और तीसरी जो गैस है वो है नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड। और चौथी गैस आप लिख सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो मैं बता दूं, अगर आपसे पूछे कि वैश्विक तापन या ग्रीन हाउस गैस में सबसे महत्वपूर्ण योगदान या सबसे अहम योगदान कौन सी गैस करती है, तो वो है कार्बन डाइऑक्साइड। पचपन प्रति, पचास प्रतिशत योगदान जो है ग्रीन हाउस में यानी कि वैश्विक तापन में वो इसी गैस का है। और दूसरे नंबर पे जो सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है वो है मीथेन, अट्ठारह प्रतिशत। तीसरे नंबर पे जो सबसे ज़्यादा प्रभावित कर रही है वो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, चौदह प्रतिशत, और नाइट्रस ऑक्साइड जो है ये दस प्रतिशत। ठीक है, तो आपको एक क्रम याद रखना है, क्रम में भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ग्रीन हाउस गैस जो है उनमें सबसे प्रभावशाली गैस कौन सी है जो वैश्विक तापन को बढ़ा रही है, तो वो है कार्बन डाइऑक्साइड। दूसरे नंबर पे मीथेन, तीसरे नंबर पे क्लोरोफ्लोरोकार्बन और तीसरे नंबर, चौथे नंबर पे नाइट्रस ऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सम्मेलन जो है वो भारत में आयोजित हुआ था। सीओपी यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज इसकी फुल फॉर्म होती है। तो कॉप एट जो है ये भारत में हुआ था, ठीक है, ये भारत में हुआ था। अगर आपसे पूछे भारत में कहाँ हुआ था तो ये नई दिल्ली में हुआ था, ठीक है, नई दिल्ली में हुआ था। चलिए आपसे ये क्वेश्चन है कि आप मुझे बताएंगे कि किस सन में हुआ था ये, ठीक है, डेट आप मुझे बताएंगे कमेंट में। देखते हैं कितने लोग इसका जवाब देते हैं। सर्च मारें गूगल में और ज़रूर इसको, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं। अच्छा, अगर कॉप थर्टीन आपसे पूछ लेता कहाँ हुआ था, तो याद रखें ये इंडोनेशिया के बाली में हुआ था। और कॉप ट्वेंटी ये पोलैंड में हुआ था, ठीक है, पोलैंड में हुआ था। और कॉप फिफ्टीन जो है ये कोपेनहेगन में हुआ था, कोपेनहेगन में हुआ था। तो ये भी आपको जो है याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि क्योटो प्रोटोकॉल पर्यावरण से संबंधित सम्मेलन है, इसका आयोजन कब हुआ था? तो इसका आयोजन हुआ था सन उन्नीस सौ बानवे में। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर है, सन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। कहां पर हुआ था? तो जापान देश में हुआ था। जापान में कहां हुआ था? तो क्योटो में हुआ था, ठीक है, क्योटो में हुआ था। तो ये पॉइंट्स भी आपको याद रखने हैं एग्जाम के लिए, जो है ये सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ओके। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। आप पहले की वीडियोस को नहीं देखा तो ज़रूर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching this video.